प्यारे बच्चों नमस्कार। आज की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा सात विषय सामाजिक विज्ञान के अंदर पुस्तक हमारा भारत दो की कार्यपुस्तिका में अध्याय पाँच प्राचीन भारत में शिक्षा, साहित्य एवं कला के प्रश्नोत्तर करने वाले हैं। तो जो बच्चे चैनल पर नए हैं या जिन बच्चों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर दें, अपने साथियों को शेयर जरूर कर दें। तो शुरू करते हैं आज की क्लास का पहला प्रश्न। पहले प्रश्न में है, वैदिक शिक्षा के दौरान विद्यार्थी को शिक्षा किस प्रकार की दी जाती थी? वेदों के आधार पर दी जाने वाली शिक्षा को वैदिक शिक्षा कहा जाता था। प्राचीन गुरुकुल शिक्षा प्रणाली में मुख्यतः वेद, उपवेद, उपनिषद, निरुक्त, वेदांगों द्वारा विद्यार्थियों को शिक्षा दी जाती थी। किसी एक विश्वविद्यालय के बारे में उसकी विशेषताओं का वर्णन करो। तो नालंदा विश्वविद्यालय पटना में स्थित, स्थापना कुमारगुप्त ने की। हैनसांग ने भी दो वर्ष तक यहाँ शिक्षा ग्रहण की थी। यहाँ विद्यार्थी भारत के ही नहीं, चीन, भूटान, नेपाल, जापान, श्रीलंका से भी शिक्षा ग्रहण करने आते हैं। इसके बाद में है, प्राचीन भारत की कला विश्वविख्यात थी कैसे? तो प्यारे बच्चों, इसका जो उत्तर है वो नीचे वाले बॉक्स में मेरे से लिखा गया, तो मैं ये शॉर्ट कर देता हूँ, इसको पढ़ता हूँ। तीसरे का जो उत्तर है वो ये है, मैंने यहाँ टिक किया हुआ है, ठीक है। तो क्या है इसमें देखो, प्राचीन भारत की कला का विकास समृद्ध धरोहर के साथ जुड़ा हुआ था, समृद्ध धरोहर के साथ जुड़ा हुआ था, जिसमें स्तूप, मंदिर, चित्रकला, मूर्तिकला, वास्तुकला आदि शामिल थी। व्यापारिक संबंधों के जरिए भारतीय कला का प्रचार प्रसार विश्व के साथ होता रहा है। इसके बाद में जो चौथा है उसका ऊपर लिखा गया है, अपने आसपास के विद्यालय की शिक्षा पद्धति की जानकारी इकट्ठी करें। वर्तमान समय में विद्यालयों की शिक्षा पद्धति विद्यार्थी केंद्रित है, जिसमें विद्यार्थी की विद्यार्थी को खेल खेल में गतिविधि आधारित शिक्षा प्रदान की जाती है। इसके बाद आगे है, आप अपने अध्याय से जानकारी लीजिए कि प्राचीन समय की पुस्तकें व उन, उनके लेखक कौन-कौन हैं। तो प्राचीन समय की पुस्तकें जैसे रामायण तो महर्षि की वाल्मीकि लेखक हैं, महाभारत महर्षि वेदव्यास जी हैं, नाट्यशास्त्र के भरतमुनि जी हैं, अर्थशास्त्र के कौटिल्य जी हैं। आगे है, क्या प्राचीन समय में शिक्षा प्राप्त करने से पहले कुछ प्रक्रिया से गुजरना पड़ता था? यदि ऐसा होता तो वह प्रक्रिया क्या थी? प्राचीन समय में विद्यार्थी जंगलों में गुरुओं के आश्रम में बैठकर शिक्षा ग्रहण करते थे। तीन दिन की परीक्षा के बाद विद्यार्थी का उपनयन संस्कार होता था। इस उपनयन संस्कार की प्रक्रिया के बाद ही सभी विद्यार्थियों को समान रूप से शिक्षा दी जाती थी। प्रश्न नंबर सात है, ज्ञात कीजिए कि प्राचीन काल की शिक्षा वर्तमान समय की शिक्षा में क्या-क्या अंतर है। प्राचीन काल में शिक्षा गुरुओं के आश्रम गुरुकुल में दी जाती थी, लेकिन वर्तमान समय में स्कूली शिक्षा का प्रचलन है। प्राचीन समय में शिक्षा के लिए हस्तलिखित हस्तलिखित पुस्तक और पुराने शास्त्रों का उपयोग होता था, लेकिन वर्तमान में मुद्रित पुस्तकें हैं, मतलब छपी हुई पुस्तकें हैं। ज्ञात कीजिए कि प्राचीन काल की कला के केंद्र तथा उनकी विशेषता किस प्रकार आज की कला से अलग है। प्राचीन काल में कला का प्रमुख केंद्र धार्मिक और सांस्कृतिक अनुसंधानों अनुसंधानों में था। मंदिरों, स्तूपों, गुंबदों, मूर्तियों, चित्रों आदि में धार्मिक कथाएँ और भगवानों की प्रतिमाएँ उपस्थित थी, लेकिन आज की कला में विभिन्न शैली व तकनीक तकनीक का प्रयोग होता है। प्राचीन काल में शिक्षा कुछ ही लोगों तक सीमित थी, क्यों? प्राचीन काल में समाज में वर्ण व्यवस्था का प्रचलन था, जिससे ब्राह्मणों को शिक्षा के लिए उच्च स्थान दिया जाता था, जबकि शूद्रों को शिक्षा से वंचित रखा जाता था। इसके अलावा प्राचीन काल में शिक्षा के लिए समर्पित स्थानों और शिक्षा केंद्रों की कमी थी, जिससे शिक्षा को सीमित किया गया था। प्रश्न नंबर दस है, कला के उन केंद्रों के बारे में जानकारी प्राप्त कीजिए जहाँ पत्थर को तराश कर किसी विशेष कला का प्रदर्शन किया गया है। तो आगरा, उत्तर प्रदेश, भारत में एक प्रसिद्ध पत्थर तराशी कला केंद्र है। यहाँ का ताजमहल और अग्रसेन की बावड़ी पर्यटकों के लिए आकर्षण का केंद्र है। नंबर दो, राजस्थान में जैसलमेर और जयपुर शहर पत्थर तराशी के लिए प्रसिद्ध हैं। यहाँ के कलाकारों द्वारा खूबसूरत पत्थर की मूर्तियाँ, गहने व वस्त्र बनाए जाते हैं। आगे चलते हैं, प्रश्न नंबर ग्यारह, गुप्त काल को स्वर्ण युग के नाम से जाना जाता है, तो बताइए यह शिक्षा, साहित्य एवं कला के रूप में कैसे स्वर्ण युग था? इस काल को स्वर्ण युग कहना उचित है, क्योंकि इस काल में भारतीय साहित्य में रामायण, महाभारत, पुराण, काव्य एवं नाटक आदि महत्वपूर्ण रचनाएँ लिखी गई और साथ ही गुप्तकालीन मुद्राओं, मंदिरों, स्तूपों और गुंबदों का निर्माण किया गया। आओ खालिस्तान भरें। विश्व के सबसे प्राचीनतम ग्रंथ वेद हैं। प्राचीन काल में शिक्षा कंठस्थ करनी होती थी। क्षत्रियों का सैन्य शिक्षा दी, सैन्य शिक्षा भी दी जाती थी। विक्रमशिला विश्वविद्यालय भागलपुर बिहार में स्थित था। नालंदा विश्वविद्यालय में दस हजार विद्यार्थी शिक्षा ग्रहण करते थे। मिलान कीजिए, जैन साहित्य में अंग व उपांगों की संख्या थी तो दस दस थी। वेद व पुराणों की संख्या क्रम से थी तो चार व अठारह। विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना सात सौ अस्सी सात सौ अस्सी ईस्वी से आठ सौ दस ईस्वी तक हुई। वल्लभी विश्वविद्यालय की स्थापना चार सौ सत्तर ईस्वी में। बौद्ध साहित्य में पिटकों की संख्या जो थी तीन। तो मैंने यहाँ पर सही मिलान किया हुआ है, आप भी ऐसा कर सकते हैं। निम्नलिखित वाक्यों को पूरा कीजिए। ललित कला में शामिल कलाएँ हैं। ललित कला सौंदर्य प्रधान है, इसमें स्थापत्य, मूर्ति, चित्र, संगीत तथा काव्य कला मानी जाती है। नालंदा विश्वविद्यालय की विशेषताएँ क्या है? तो क्रियाकलाप एक के प्रश्न नंबर दो का उत्तर है, वही इसका भी उत्तर है। आगे है, प्राचीन काल में महिलाओं को प्रमुखतः शिक्षा दी जाती थी। प्राचीन काल में महिलाओं को प्रमुखतः काव्य कला, शस्त्र विद्या, ललित कलाओं, संगीत, नृत्य, अभिनय आदि शिक्षा दी जाती थी। प्राचीन काल के धार्मिक ग्रंथ कौन कौन से हैं? तो प्राचीन काल के चार वेद, ब्राह्मण ग्रंथ, आरण्यक, उपनिषद, रामायण, महाभारत और अठारह पुराण आदि प्रमुख धार्मिक ग्रंथ थे। वर्तमान समय में स्थित विश्वविद्यालय है तो वर्तमान समय में हरियाणा राज्य में कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय कुरुक्षेत्र में है, महर्षि दयानंद विश्वविद्यालय रोहतक में है, चौधरी देवीलाल विश्वविद्यालय यहाँ पर ये चौधरी है, आपको कुछ और नज़र न आ जाए। चौधरी देवीलाल विश्वविद्यालय सिरसा, गुरु जम्भेश्वर विश्वविद्यालय हिसार, चौधरी रणवीर सिंह विश्वविद्यालय जींद। तो इस तरीके से और भी विश्वविद्यालय हैं जो आपको पता है, आप लिख सकते हैं। निम्नलिखित प्रश्नों के सही उत्तर चुनिए। मिट्टी से बने खिलौने की कला मृत्तिका है, मृत्तिका। प्राचीन शिक्षा पद्धति में आचार्य को उपाधि दी जाती थी देवत्व। तक्षशिला विश्वविद्यालय वर्तमान में स्थित है पाकिस्तान में। अजंता एलोरा की गुफा वर्तमान समय में स्थित है महाराष्ट्र के अंदर। न्याय भाषा के रचयिता कौन है? तो वात्स्य यज। आओ ज्ञान बढ़ाएँ। वर्तमान समय में चर्चित विश्वविद्यालय की विशेषताएँ बताइए। तो वर्तमान समय में चर्चित विश्वविद्यालय विश्व स्तरीय शिक्षा प्रदान करते हैं। छात्रों को विश्व स्तरीय जानकारी व संवाद करने की क्षमता प्रदान की जाती है। ये छात्रों को अध्ययन, शोध, कला एवं संस्कृति में सक्षम बनाते हैं। कला आर्थिक समृद्धि में सहायक है कैसे? ऐतिहासिक और सांस्कृतिक स्थलों का प्रचार प्रसार करके पर्यटन को बढ़ावा मिलता है। इससे क्षेत्र में आर्थिक विकास होता है। शिल्पकार, कलाकार, नृत्यकार आदि कला से जुड़े लोग रोजगार के अवसर पा सकते हैं। वर्तमान समय की कुछ पुस्तकों के नाम लिखिए। तो प्यारे बच्चों, आप ये नेट से देख करके यहाँ लिख सकते हैं वर्तमान समय की कुछ पुस्तकें। तो मैंने यहाँ लिखा नहीं, ये आपके लिए होमवर्क है। स्थापत्य कला के कुछ उदाहरण दीजिए जो आज भी ज्यों के त्यों हैं। तो आगरा का ताज ताजमहल, कोणार्क कोणार्क का सूर्य मंदिर आज भी ज्यों के त्यों हैं। प्राचीन काल के दो साहित्यिक व साहित्यकारों के नाम बताइए। तो अष्टाध्याय अष्टाध्यायी पाणिनि, महाभारत वेद व्यास, रामायणी रामायण वाल्मीकि। वर्तमान समय के उस आधुनिक भारतीयों के नाम बताइए जिन्होंने साहित्यकार के क्षेत्र में काम किए। तो महादेवी वर्मा, हरीश हरिवंश राय बच्चन, जयशंकर प्रसाद, मैथिली शरण गुप्त आदि। भारत के समृद्ध विश्वविद्यालयों में कहाँ कहाँ से लोग शिक्षा ग्रहण करने के लिए आते हैं? तो चीन, भूटान, नेपाल, जापान, श्रीलंका और तिब्बत आदि से। क्या आज भी विदेशी भारत में पढ़ने के लिए आते हैं? यदि हाँ तो कहाँ कहाँ से? हाँ, आज भी विदेशी भारत में पढ़ने के लिए आते हैं, जैसे नेपाल, भूटान व श्रीलंका से। कौन सा चित्र किस कला का नमूना है? चित्र के नीचे लिखें। तो पहला जो चित्र है वो उत्कीर्ण कला का नमूना है, दूसरा दंत कला का नमूना है और तीसरा है मुद्रा कला का और चौथा धातु कला का। तो ये था प्यारे बच्चों अध्याय पाँच, प्राचीन भारत में शिक्षा, साहित्य एवं कला, जो आज हमने किया। उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा। तो प्यारे बच्चों, वीडियो बनाते समय कहीं कोई त्रुटि हो गई हो तो उसको आप चेक कर लेना। धन्यवाद।